हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज के टिप्स में मैं आपको अंडर आर्म्स के कालेपन को दूर करने का एक बहुत ही Effective Home Remedy बताने जा रही हूँ। इसके इस्तेमाल से आपके अंडर आर्म्स का कालापन पूरी तरह से दूर हो जाएगा और वहाँ की त्वचा गोरी निखरी और खूबसूरत हो जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को ऑन कर लें मेरे आने वाले सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे लोगों के अंडर आर्म्स में कालापन हो जाता है जो देखने में काफी बुरा लगता है और आप अपने पसंदीदा कपड़े भी नहीं पहन पाते हैं। लेकिन मैं जो नुस्खा बताने जा रही हूँ इसके इस्तेमाल से आपके अंडर आर्म्स का कालापन पूरी तरह से दूर हो जाएगा और त्वचा गोरी निखरी हो जाएगी। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा बेकिंग सोडा। आपको बेकिंग सोडा लेना है, बेकिंग पाउडर नहीं। बेकिंग सोडा मार्केट में इजीली अवेलेबल है। आपको बेकिंग सोडा लेना है एक चम्मच। बेकिंग सोडा त्वचा के रंग को निखारता है। यह त्वचा के कालेपन को दूर करने में बहुत ही इफेक्टिव होता है। यह हमारी त्वचा को अच्छे से एक्सफोलिएट करता है, जिससे त्वचा गोरी निखरी हो जाती है और बेदाग हो जाती है। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है पानी। इसमें आपको नॉर्मल वाटर एक चम्मच मिक्स कर लेना है। अब इसका इस्तेमाल आपको अपने डार्क अंडरआर्म एरिया पर करना है। इसकी थोड़ी सी मात्रा लेनी है और इसे आपको लगा के स्क्रब करना है। लगभग चार से पाँच मिनट आपको स्क्रब करना है। बिल्कुल हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है। मसाज करने के बाद पाँच मिनट के लिए आप इसे लगा करके छोड़ दें। पाँच मिनट के बाद आप इसे नॉर्मल पानी से धो लें। यह बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव है अंडर आर्म्स के कालेपन को दूर करके त्वचा को गोरा बनाने के लिए और त्वचा को बेदाग बनाने के लिए। इसका इस्तेमाल आप रोजाना कर सकते हैं या फिर हफ्ते में तीन से चार बार इसका इस्तेमाल आप जरूर करें। इसका इस्तेमाल करने से आपको बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। एक से दो इस्तेमाल में आपको काफ़ी फर्क देखने को मिलेगा। आपके अंडर आर्म्स का कालापन दूर हो जाएगा। अगर आप चाहें तो इसका इस्तेमाल अपने काली गर्दन पर भी कर सकते हैं। गर्दन के कालापन को हटाने के लिए भी इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे शेयर जरूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।